नमीबिया और इंग्लैंड के बीच में ये जो मैच है वो इंग्लैंड के लिए बहुत अहम है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो ये मैच जीतते हैं और बड़े अंतर से जीतते हैं और ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड वाला जो मैच है वो स्कॉटलैंड हार जाती है तो ये जो इंग्लैंड की टीम है ये क्वालिफाई कर जाएगी। लेकिन अगर या तो ये मैच इंग्लैंड हार जाए और या तो स्कॉटलैंड ऑस्ट्रेलिया को हरा दे, और ऑस्ट्रेलिया के जॉश हेजलवुड ने ये हिंट भी दिया है कि वो हो सकता है तो वो नॉकआउट कर दे, लेकिन हालांकि ये लीगल होता है। लेकिन देखो ऑस्ट्रेलिया वाले शुरू से ऐसे माइंडसेट से खेलते हैं कि वो बड़ी टीमों को पहले ही नॉकआउट करना चाहते हैं। तो देखो क्या होता है, इंग्लैंड यहाँ पे पूरा जान लगा देगा। वैसे भी हालांकि सामने नमीबिया की टीम है तो इंग्लैंड का पलड़ा भारी है, लेकिन हम देखेंगे किस तरीके से आप इस मैच में ग्रैंड लीग में अच्छी टीम्स बना सकते हो, स्मॉल लीग में अच्छी टीम्स बना सकते हो। एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोनों टीम से कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो आपकी फैंटेसी टीम में होने ही चाहिए, मस्ट पिक्स सब देखेंगे। आओ शुरू करते हैं। ये जो मैच है नॉर्थ साउंड एंटीगुआ के ग्राउंड पे खेला जाएगा। 20% चांसेस है रेन के, लेकिन देखो ये हर बार रहता है लेकिन रेन होता नहीं है। तो ये वहाँ का प्रेसिपिटेशन है, हैवी रेन नहीं है, तो ये मानो कि मैच होता हुआ दिखेगा। अब एंटीगुआ का जो विकेट है, हाँ ये जो मैच है वो साढ़े दस बजे स्टार्ट होगा रात में। अगर एंटीगुआ की बात करें तो इंटरनेशनली छः मैच में 134 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर। इस टूर्नामेंट में तीन मुकाबले खेले गए, 79 का फर्स्ट इनिंग का, 82 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर है, ग्यारह विकेट स्पिनर, 21 विकेट पेसर। अब यहाँ से ये आपको लग रहा होगा कि बहुत लो स्कोरिंग विकेट विकेट है, लेकिन देखो यहाँ ऑस्ट्रेलिया और नमीबिया की टीम से नमीबिया की टीम ने पहले बल्लेबाजी किया, या इंग्लैंड और ओमान की टीम से ओमान की टीम ने पहले बल्लेबाजी किया। तो यहाँ पर दिक्कत पता है क्या है कि मजबूत टीम है ना चेज कर रही है और कमज़ोर टीमें पहले बल्लेबाजी कर रही है, तो एवरेज स्कोर इसके वजह से ख़राब हुआ। अदरवाइज यहाँ दो सेम स्ट्रेंथ की टीम खेली तो 150 बना। तो ये एक न्यूट्रल विकेट है, या स्पिनर्स को भी फर्स्ट इनिंग से टर्न मिलता है और पेसर्स को थोड़ा सा इनिशियली स्विंग मूवमेंट रहता है। इसके अलावा बैटर्स के लिए ऐसा नहीं है कि बहुत ख़राब विकेट है, डिसेंट विकेट है। यदि बैटर सिंगल डबल्स खेले ना तो वो 170 भी पहुंचा सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि वो 150 160 के बीच में रह जाए। लेकिन अब टीम स्ट्रेंथ देखो, इंग्लैंड और नमीबिया। इंग्लैंड की टीम अच्छे बैटर्स रखती है, अच्छे टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैटर्स है। नमीबिया की टीम उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है इन कंपेयर टू इंग्लैंड, तो हो सकता है नमीबिया की टीम पहले बल्लेबाजी करे तो यही हाल हो। इसका मतलब ये नहीं कि बल्लेबाजी के लिए बहुत मुश्किल है। और अगर इंग्लैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करे, उनके पास क्वालिटी बेटर है, तो हो सकता है वो लोग अच्छा स्कोर कर दे एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी। इसका मतलब ये भी नहीं कि बहुत अच्छा था बल्लेबाजी के लिए विकेट। इसमें क्या था कि यहाँ पर जो इंग्लैंड के बैटर थे वो नमीबिया के बॉलर्स के कंपेरेटिवली ज़्यादा क्वालिटी बैटर्स थे। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि team strength along with pitch report देखना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आ, इस टूर्नामेंट से पहले यहाँ पर कुछ मैचेस खेले गए थे, एक सौ छप्पन अर्जेंटीना, और यहाँ पर देखो 150, ये डिसेंट मैचेस हुए। ये थोड़े लो स्कोरिंग मैच हुए क्योंकि अर्जेंटीना यूएसए के सामने बहुत वीक टीम थी। और यहाँ पर भी देखो अर्जेंटीना और कनाडा डिसेंट स्कोरिंग मैच हुआ। ये जो पांच मैच देखे, स्पिनर्स को इक्कीस, पेसर्स को अड़तीस। ओवरऑल न्यूट्रल विकेट है ये मान के चलो, उतना ज़्यादा हैवी हाईली बैटिंग फ्रेंडली नहीं है, ठीक है। आप दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो। इंग्लैंड की टीम तीन मैच खेली है, एक जीती है, एक हारी और एक नो रिजल्ट। नमीबिया की टीम तीन में से एक जीती है और दो हारी है, ठीक है। यहाँ पर ये देखो लेफ्ट हैंडर्स तीन है, तो यहाँ पे ऑफ ब्रेक स्पिनर जो मोइन अली है गेंदबाजी डाल सकते हैं।
यहाँ पर आओ तो नमीबिया की टीम की बात करते हैं पहले, हम इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में जानेंगे। वो है Frylinck, Erasmus, J J Smit, David Wiese and Trumpelmann and V Scholtz, ठीक है। फॉर्म देखो तो एम वी लेंगन, ये इनका फॉर्म है, कुछ खास नहीं किया। निको डार्विन ने उतना भी अच्छा नहीं किया, बस ये दो ट्वेंटीज़ के स्कोरिंग आए। फ्राइलिंक ने ये एक पैंतालीस का स्कोर किया था, बाकी उतना कुछ खास नहीं किया है। हाँ, इन्होंने अच्छा किया है इरासमस ने, यहाँ बावन दो विकेट, तेरह रन दो विकेट और यहाँ छत्तीस रन जीरो विकेट। बाकी डेविड वीजा का परफॉर्मेंस देखो, ये ठीक ठाक रहा है, यहाँ पे तीन विकेट, यहाँ एक विकेट। ट्रम्पलमैन ने भी डिसेंट परफॉर्मेंस किया, यहाँ पे चार विकेट, यहाँ एक विकेट, यहाँ जीरो विकेट। इसके बाद स्कॉल्ट्स का परफॉर्मेंस उतना अच्छा रहा नहीं है, यहाँ पर एक एक विकेट। ये इस टूर्नामेंट से पहले के स्कोर्स हैं। बेन सिकोंगो ने कुछ खास नहीं किया लास्ट मैच में, ब्रेसल ने कुछ खास नहीं किया। इनके रिसेंट परफॉर्मेंस हो गए, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपने देख लिया। अब इनकी टीम से मस्ट have pick कौन है? दो ऐसे खिलाड़ी मैं बताता हूँ इनकी टीम से, इरासमस और डेविड वीजा, जिनको आप जरूर लेके जाओ। ये दो इनकी टीम के बेस्ट ऑलराउंडर है। ये तो साउथ अफ्रीका के लिए भी क्रिकेट खेल चुके हैं, तो इनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है और टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी ये लगभग अच्छी खासी फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेल चुके हैं, तो इनको एक्सपीरियंस है। तो ये दो इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी के जो प्लेयर्स हैं ना, जैसे कि फ्राइलिंक हो गए, ट्रम्पलमैन हो गए, ये लोग कब इंपॉर्टेंट रहेंगे मैं आगे आपको बताऊंगा, ताकि अकॉर्डिंगली आप सिलेक्शन इनका कर पाओ, ठीक है। इसके अलावा पावर प्ले के bowler Trumpelmann, David Wiese, Ben Shikongo, death में इनके पास ट्रम्पलमैन और डेविड वीजा है। अगर आप देखोगे इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर्स कौन करता है, तो एक ट्रम्पलमैन, डेविड वीजा और इरासमस, ये आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। उसके बाद स्कॉल्ट्स, ठीक है, चौथे नंबर के गेंदबाज ब्रेसल और सिकोंगो आपस में शेयर करते हुए दिखेंगे। हालांकि लास्ट मैच में सिकोंगो महंगे साबित हुए थे, अदरवाइज ये ठीक ठाक ओवर डालते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, सीरीज वाइज बताया। बाकी ये कुछ इनके बेंच प्लेयर्स हैं और यहाँ पर ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है। देखो कोइटजी अगर खेलते जाए, कोइटजी अगर खेलते हैं तो यहाँ पर बाईस का एवरेज है, एक सौ सत्रह का स्ट्राइक रेट, एक बार पचास, एक बार हंड्रेड किया है, अड़तीस मैच में बाईस का एवरेज है। तो हर एक प्लेयर का आप ऐसे स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो। जे जे स्मिथ और निको डार्विन अच्छा स्टैट्स रखते हैं, लेकिन इन लोगों को देखो सामने मजबूत टीम है तो ज़्यादा हम सजेस्ट करेंगे नहीं। मैं आगे आपको एक एक प्लेयर वाइज एनालिसिस बताऊंगा। यहाँ पे आप केवल प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चलो। जैसे इरासमस है, तैंतीस का एवरेज है, छत्तीस इनिंग में तैंतालीस विकेट है, इस तरीके से हर एक प्लेयर का। और जो येलो कलर से मेंशनड है ना, वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं। ये इनके मेन पेसर ट्रम्पलमैन चौबीस इनिंग में पच्चीस विकेट, बर्नेट स्कॉल्ट इनके मेन स्पिनर सत्तावन इनिंग में चौंसठ विकेट, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ। देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। इसके अलावा देखो Real11 पे अगर आपने खेलना स्टार्ट नहीं किया तो कर दो। इसके कुछ एक मेन रीजंस है। देखो आप जिस ऐप पे भी खेलते हो ना, उस जो भी कॉन्टेस्ट खेलते हो वो कॉन्टेस्ट का एंट्री फीस और Real11 पे वही सेम कॉन्टेस्ट का एंट्री फीस कंपेयर करके देखना, आपको इतना ज़्यादा सेविंग मिलेगा। और ये जो सेविंग है ना, ये आप अगर हर बार खेल रहे हो तो हर कॉन्टेस्ट पे करोगे, सोचो मंथली ये अमाउंट कितना हो जाएगा। और ये अमाउंट आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो, आप पैसे कमाने जा तो रहे हो लेकिन पैसे कमाने से पहले ही आप एक्स्ट्रा पे कर दे रहे हो। क्यों कर रहे हो? जब वही चीज़ सेम चीज़ सस्ते में अवेलेबल है। तो ध्यान रखो, आप लोग को जहाँ फ़ायदा वहाँ खेलो। Real11 बेस्ट है मेरे अकॉर्डिंग जो है एंट्री फीस के मामले में। प्लस यहाँ पर ना देखो, आप फैंटेसी तो खेलोगे ही, स्टॉक एक्सचेंज खेल सकते हो, आप यस और नो में आंसर देके ओपिनियन ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। और यहाँ पर ना हर एक चीज़ देखो बहुत अच्छी है, स्मूथ है, स्मूथ इंटरफेस है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यूज़र फ्रेंडली ऐप है। और एक चीज़ है कि यहाँ पर ना मैं 2019-20 से खेल रहा हूँ और बहुत अच्छा ऐप है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है तभी मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप अगर चाहो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जाके साइन अप कर सकते हो। अब देखो इंग्लैंड की प्लेइंग 11 की बात करते हैं, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। हालांकि मैं अभी आपको बताता हूँ, पहले ये देख लो, Phil Salt, Buttler, Will Jacks, Moeen Ali और ये इनके चारों बॉलर। फॉर्म देखोगे तो फिल सॉल्ट यहाँ पे सैंतीस और बारह, बटलर ने बयालीस और चौबीस काफ़ी अच्छी फॉर्म दिखाई है। Will Jacks ने कुछ खास फॉर्म नहीं दिखाया है, बेस्टो ने भी कुछ खास फॉर्म नहीं दिखाया, ना हैरी ब्रूक ने। मोइन अली ने यहाँ पर बॉलिंग मिला, एक विकेट निकाला, यहाँ पर नहीं मिला लास्ट मैच में बॉलिंग। ओमान की टीम जल्दी ही ऑल आउट हो गई थी, इनको बॉलिंग का मौका ही नहीं मिला। लिविंगस्टन को भी बॉलिंग का मौका नहीं मिला, उससे पहले पंद्रह रन प्लस एक विकेट, तीन विकेट जॉफ्रा आर्चर, आदिल रशीद के चार विकेट, यहाँ एक विकेट, तीन विकेट मार्क वुड के लास्ट मैच में। उसके बाद यहाँ पे टॉपली जीरो विकेट। तो ये जो प्लेयर्स है ना, इनका परफॉर्मेंस आपने देख लिया। अब अ-, मतलब अगर हम बात करें नमीबिया के सामने इनकी टीम से कौन अच्छे पिक रहेंगे इस मैच के लिए, तो ये चारों बॉलर तो आंख बंद करके लेके जाओ, ये तीन बैटर ऊपर से आंख बंद करके लेके जाओ, ठीक है। सामने कुछ लेफ्ट हैंडर है तो मोइन अली को भी लेके जा सकते हो, क्योंकि ये भी आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। थोड़ा रिस्क लेना तो एक लिविंगस्टन भी। तो ये जो चार तीन सात, सात यहाँ से, दो प्लेयर वहाँ से, नौ प्लेयर हो गए। बाकी के आगे जैसे मोइन अली, लिविंगस्टन या फिर बेस्टो, कब किसको ले सकते हो आगे डिस्कस करेंगे। बट ये सात प्लेयर यहाँ से हो गए और दो प्लेयर आपको इरास्मस और, जो है डेविड वीज़ा बताया, नौ प्लेयर हो गए। ये आप अपनी टीम में रखो और ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि कॉमन टीम मिलेंगी इस मैच में, स्मॉल लीग के लिए अच्छा नहीं है। मैं आगे आपको ग्रैंड लीग के पर्पज़ से ही टीम बता दूंगा। टॉपली और जोफ्रा आर्चर पावर प्ले के गेंदबाज, डेथ में जोफ्रा आर्चर, मार्क वुड और टॉपली। इनके टीम से टॉपली, मार्क वुड, जोफ्रा आर्चर और आदिल रशीद, ये आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। मोइन अली और Will Jacks ये भी कुछ ओवर डाल सकते हैं, लेकिन इनके सामने लिविंगस्टन भी है तो वो भी कुछ ओवर डाल सकते हैं। ये मिलके जो चार तीन बॉलर है ये चार ओवर डालेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब देखो इनके टीम के भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, यहाँ पे हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में अभी मैंने आपको नमीबिया के प्लेयर का स्टैट्स दिखाया। जॉनी बेस्टो का तीस का एवरेज है, एक सौ अड़तीस का स्ट्राइक रेट है, तो इनको हल्के में मत लेना। बैटिंग विकेट है, फर्स्ट बैटिंग में कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। सैम करन खेल नहीं रहे अभी। Jofra Archer, Mark Wood, Reece Topley ये लोग यहाँ से इंपॉर्टेंट है। आदिल रशीद भी, क्रिस जॉर्डन खेले थे बट कुछ खास नहीं कर पाए हैं। इसके अलावा देखो दोनों टीमों के बीच में अभी तक मैच हुए नहीं है तो आपको रिकॉर्ड मिलेंगे नहीं। और हेड टू हेड वेन्यू की बात करें तो देखो जैसे नमीबिया की टीम है, head to head against England का भी खेला नहीं है तो रिकॉर्ड मिलेगा नहीं। इस वेन्यू पे एक एक मैच खेले वही लास्ट मैच वाला जिसमें कि एक रन बनाया था फ्राइलिंक ने, छत्तीस रन इरास्मस ने बनाया था, एक रन डेविड वीज़ा ने और एक विकेट निकाला था। ये वही रिकॉर्ड हो गया।
वी, आ, मतलब वेन्यू रिकॉर्ड। अब इंग्लैंड की टीम की बात करें तो head to head against Namibia कभी खेले ही नहीं है तो रिकॉर्ड मिलेगा नहीं। वेन्यू पे ये लोग ओडीआईज वगैरह कुछ खेले हैं, जैसे कि यहाँ पे बटलर ने तो सात मैच में एक सौ छियासी रन इकतीस की एवरेज है। और का दो मैच में छियासठ रन तैंतीस का एवरेज है। बेस्टो एक इनिंग खेले यहाँ पे टी ट्वेंटी में आठ रन बनाया है। दो आदिल रशीद दो मैच में तीन विकेट ओडीआईज में। हैरी ब्रुक का एक सौ चौदह का एवरेज है ओडीआईज में, पचास का एवरेज है Will Jacks का। लिविंगस्टन का दो मैच में चार विकेट ओडीआईज में और एक एक मैच में तीन तीन विकेट है जोफ्रा आर्चर और मार्क वुड का, ये लास्ट मैच का ही है। तो इस तरीके से आप लोग इनका वेन्यू स्टैट्स देख सकते हो, कुछ, अ, किसी प्लेयर का ओडीआई का है, किसी प्लेयर का टी ट्वेंटी का। सेक्शन से जॉस बटलर और Phil Salt must have pick. Jos Buttler first inning में कैप्टन भी कर सकते हो। फिल सॉल्ट ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया, आईपीएल में भी अच्छी फॉर्म में थे। आप इन दोनों को जरूर लेके जाओ, चाहे चेजिंग हो चाहे फर्स्ट बल्लेबाजी हो। जेन ग्रीन एक एवरेज ऑप्शन रहेंगे। जॉनी बेस्टो को ना रिस्क लेके फर्स्ट इनिंग में ले सकते हो। ग्रैंड लीग में आपको रोटेशन करना है तो रोटेट कर सकते हो, और Will Jacks के जगह पे ही। Will Jacks ने कुछ खास नहीं किया इस टूर्नामेंट में, लेकिन अगर जॉनी बेस्टो को देखो वैसे हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, लेकिन अगर बल्लेबाजी आई ना तो हो सकता है अच्छा कर जाए, सामने थोड़ी कमजोर टीम है, तो ये ध्यान रखना फर्स्ट बल्लेबाजी के केस में। जे जे स्मिथ को ज़्यादा मौके मिल नहीं रहे, अदरवाइज एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, बट बल्लेबाजी बहुत नीचे आती है, कभी कभी प्रमोट हो जाते हैं और बॉलिंग मिलती नहीं है, तो ये एक एवरेज से ऑप्शन रह गए हैं अभी के लिए जिस तरीके से इनका टीम यूज़ कर रही है। Will Jacks अगर इनकी टीम चेस करेगी तो मस्ट have pick रहेंगे, रीज़न क्योंकि ज़्यादा बड़ा स्कोर मिलेगा नहीं और हो सकता है एक आध ओवर गेंदबाजी कर जाए, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। हैरी ब्रुक फर्स्ट बल्लेबाजी में ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो, लेकिन इनकी टीम स्ट्रांग है तो हो सकता है फर्स्ट बल्लेबाजी में भी ज़्यादा बल्लेबाजी ना आए, तो एक रिस्क रहेगा, लेकिन ग्रैंड लीग में रोटेशन कर सकते हो अगर आप इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर के बैटर्स को नहीं ले रहे हो तो। एम वी लिंगन एक एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे, सामने जो गेंदबाज हैं उनसे मैं उम्मीद करूंगा इनको जल्दी विकेट निकाल ले। बेन डकेट खेल नहीं रहे, निको डार्विन ठीक ठाक बल्लेबाज है, डिसेंट बल्लेबाज है, लेकिन वही चीज़ सामने Jofra Archer, Mark Wood, Topley जैसे गेंदबाज है, आदिल रशीद जैसे स्पिनर्स हैं, तो मैं इनसे ज़्यादा उम्मीद करूंगा नहीं। यहाँ पर डेविड वीजा और आसमस, ये दो नामीबिया के ऐसे ऑलराउंडर है जो ये स्पिन ऑलराउंडर है, ये तेज गेंदबाजी के ऑलराउंडर है, मस्ट पिक है और दोनों के दोनों अच्छे पॉइंट्स दे के जा सकते हैं। और डेविड वीजा फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में डेथ में भी आते हैं। मोइन अली को मैंने लिया है क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर है, एक्सपेक्टेशन है इस मैच में गेंदबाजी करें, लास्ट मैच में भी करते, लेकिन इनकी टीम ने ओमान को पहले ही ऑल आउट कर दिया था, इनके पेसर्स नहीं, तो इनकी गेंदबाजी ही नहीं आ पाई थी। मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे। इसके बाद फ्राइलिंग की बात करें तो ये एक डिसेंट ऑप्शन है, इनको गेंदबाजी नहीं मिलती, अगर चार ओवर की गेंदबाजी करें ना तो ये एक मस्ट पिक की कैटेगरी में आए, क्योंकि ये इनकी टीम, इनकी टीम के बेस्ट ऑलराउंडर है। मतलब जो चार ओवर गेंदबाजी करता है बंदा, डेथ में विकेट निकालता है, विकेट टेकिंग नेचर का है, उसको इतनी ज़्यादा गेंदबाजी मिलती ही नहीं है। मे बी इंजरी कंसर्न होगा, बट बल्लेबाजी से भी ये अच्छा करते हैं। एक मैच में पैंतालीस नबाद पारी खेल चुके हैं। नमीबिया की टीम ने दो ऑलराउंडर वेस्ट किए हैं, एक जे फ्राइलिंग और एक है जे जे स्मिथ। दोनों इनकी टीम के बेस्ट ऑलराउंडर थे, चार ऑलराउंडर हो जाते फिर इनकी टीम से, फिर इनकी टीम मजबूत भी होती। पता नहीं इनकी टीम इनको बॉलिंग क्यों नहीं देती है, क्या कोई इंजरी कंसर्न है, मैंने अभी तक कोई न्यूज़ नहीं पढ़ी, लेकिन बॉलिंग नहीं मिलती है इनको। अब क्या है वो जाने। और बाकी लिविंगस्टन को मैंने ले रखा है अभी के लिए, आ, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये भी कुछ ओवर गेंदबाजी डाले, अगर एक ओवर भी डाले तो हो सकता है हाई चांसेस है विकेट लेके चले जाए, सामने कमजोर टीम है, तो डेट्स वाई मेरी टीम में है।
बल्ले से मैं ज़्यादा उम्मीद कर नहीं रहा हूँ। आप चाहो तो इनकी जगह पे ना आप किसी अदर प्लेयर को ले सकते हो, जैसे बेस्टो को लेना है उनको ले लो, या फिर आर ट्रम्पलमैन अगर नमीबिया की टीम पहले गेंदबाजी करे तो उनको लेंगे, ठीक है। ये मस्ट पिक नहीं है। बॉलिंग से Jofra Archer, Adil Rashid, Mark Wood और टॉपली, ये चारों मस्ट पिक। रीजन क्योंकि ये चारों ही विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं और अच्छी फॉर्म में भी है। टॉपली ने लास्ट मैच में विकेट नहीं निकाला बट इंपॉर्टेंट रहेंगे। तीन विकेट लास्ट मैच में मार्क वुड ने निकाला, जोफ्रा आर्चर ने भी तीन विकेट निकाला, तो दोनों इंपॉर्टेंट है। आदिल रशीद ने चार विकेट निकाला, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, विकेट टेकिंग नेचर के स्पिनर है। इसके अलावा ट्रम्पलमैन जैसे मैंने बोला लिविंगस्टन की जगह आप ले सकते हो अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे तो। ये हार्ड हिटर बैटर भी है तो थोड़ा रन भी बना सकते हैं, तो आप दोनों इनिंग में कंसिडर कर सकते हो क्योंकि चार ओवर गेंदबाजी करेंगे। बट मैंने लिविंगस्टन को इसलिए लिया है, सिलेक्शन कम है, अगर वो एक विकेट भी ले गए और ये पॉइंट नहीं दिए ना तो हम इजीली एक तरफा विन करेंगे। अब देखो ये ग्रैंड लीग की बात हुई, आपको रोटेट किसकी जगह करना है, आप हाँ बीस कॉल्स को ग्रैंड लीग में एक, एक आध टीम में ट्राई कर लेना, specially in second inning bowling, ठीक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, इनकी टीम के बेस्ट स्पिनर है। ब्रेसल वगैरह उतने अच्छे ऑप्शन है नहीं, सिकोंगो वगैरह उतने अच्छे ऑप्शन है नहीं। अब देखो यहाँ पर ना आप लोग को रोटेट किसकी जगह करना है, लिविंगस्टन की जगह रोटेट करना है और यहाँ पे Will Jacks की जगह आप रोटेट कर सकते हो या फिर आप मोइन अली की जगह पे। ये तीन प्लेयर की जगह आपको रोटेट करना है और किसको रोटेट करना है आओ देखते हैं। टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है। देखो ये अप टू पच्चीस मेंबर तक की टीम मैंने लिखी तो है, लेकिन इसी टीम में ना आप ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो रोटेट करके। जैसे मैंने बोला रोटेट करके किसको रोटेट करना है, Livingstone, J J Smit, B Scholtz, Bairstow, Frylinck. अब किसकी जगह, Moeen Ali, Livingstone, Will Jacks, ठीक है। यहाँ पर आप चाहो तो ट्रम्पलमैन को लो, यहाँ पर आप चाहो तो बेस्टो को लो। मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन की है डिटेल में। तो इन प्लेयर्स को आप अकॉर्डिंगली रोटेट करके अपनी ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। एज प्लेयर इनको रोटेट करो, captain vice captain Jofra Archer, Adil Rashid, Buttler, ये सबसे सेफ है कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन। थोड़ा रिस्क लेना है तो Will Jacks, P Salt या फिर कोई भी इंग्लैंड बॉलर, आप इनके ऊपर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट करो। थोड़ा भी लक ने साथ दिया आप ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकोगे। अब देखो अभी के लिए मैंने captain Jofra Archer, vice captain Mark Wood को किया। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे और ये दोनों से भी मैं गेंदबाजी उम्मीद कर रहा हूँ, इसलिए इनको लिया है। आप इनकी जगह अकॉर्डिंगली चेंजेस कर सकते हो। बाकी ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम में आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा फ्री में, उससे आप बेस मान के उससे हेल्प ले सकते हैं एंड खुद की टीम बना सकते हैं। बाकी मैं कोशिश करता हूं कि मैं इस वीडियो में आपको इतना तो बता दूं कि आप खुद से अपनी टीम बना पाओ, और अगर आप खुद से अच्छी टीम बना पा रहे हो ना तो आप मानो आप दस में से मैक्सिमम टाइम प्रॉफिट में रहोगे अगर आप खुद से अच्छी टीम बनाना सीख गए हो तो। कब तक किसी के टीम के ऊपर डिपेंड करोगे, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में दी जाती है। कोशिश करो खुद से टीम बनाओ और अच्छा विन करो, क्योंकि वो चीज़ आपको कॉन्फिडेंस भी देगी और लंबे समय तक आप खुद से टीम बनाओगे ना तो आपको फिर इतनी एनालिसिस की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, बस आपको हाँ मेन मेन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये ध्यान रहो, बाकी ये ध्यान रखो। बाकी देखो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर ना कौन पहले बॉलिंग कर रहा है, बाद में बॉलिंग कर रहा है, पिच कैसी दिख रही है, कौन सा प्लेइंग इलेवन, क्या बैटिंग ऑर्डर चेंज तो नहीं हो गया, ये सारी चीज़ें फाइनल अपडेट बार बार वीडियो बना के डालना तो पॉसिबल नहीं है, तो टेलीग्राम पे बता देते हैं फ्री में। तो जाओ और जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। एंड होप करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे एंड मेरे से आप अगर सीखे हो कुछ भी तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।